तो फाइनली meesho अपने ही सेलर से ठगी स्टार्ट कर चुका है। कुल मिला के यूं कहें कि अगर आप meesho पे सेल करते हैं तो अब आपको शायद सेलिंग करना बंद कर देना चाहिए, या आपको meesho पे सेलिंग करने से पहले बहुत सारी सावधानी बरतनी पड़ेगी। अदरवाइज अब आप meesho पे सेल करेंगे तो आपकी पॉकेट का पैसा भी meesho पे निकल जाने वाला है। ऑलरेडी मैं आपको बताया कि meesho बहुत ज़्यादा नुकसान में है और उसको कोई भी कंपनी फिलहाल अभी तक फंडिंग नहीं दे रही है। 2021 में फंडिंग मिली थी, उसके बाद किसी कंपनी ने meesho को फंडिंग देने में इंटरेस्ट नहीं लिया। तो कुल मिला के meesho के पास पैसे की बहुत बड़ी शॉर्टेज है, जिससे इनको अपने ऑपरेशंस को रन करने में प्रॉब्लम आ रही है। साथ में meesho की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि meesho के जो कस्टमर्स हैं वो सामान बहुत ज़्यादा चोरी करते हैं। Sellers अपना आइटम भेजते हैं, कस्टमर्स उन आइटम को चुरा के और ये कह देते हैं कि जो हमने ऑर्डर किया वो तो हमको सेलर ने भेजा ही नहीं, और उसकी जगह पे कुछ और रख के भेज देते हैं। या कई बार वो किसी एक प्रोडक्ट की 2 से 3 या 4-5 क्वांटिटी ऑर्डर करते हैं और रिटर्न में सिर्फ एक वापस करते हैं, ये कह के कि हमने 3 मंगाया था, सेलर ने एक भेजा। इस तरीके के हजारों फ्रॉड meesho पे बहुत ज़्यादा हैं। और चूंकि meesho अपने Sellers को क्लेम देता रहता है, जिससे उसको एक ज़्यादा लमसम अमाउंट Sellers को देना पड़ता है और उससे meesho का नुकसान और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो meesho ने अपने Losses को थोड़ा रिकवर करने का ऐसा नायाब तरीका निकाला कि meesho के जो Sellers हैं वो बर्बाद हो जाएंगे। पहला तरीका ये निकाला कि अब अगर आपका कोई भी आइटम कस्टमर चोरी कर लेता है, उसकी जगह पे कुछ और आइटम आपको रिटर्न में भेजता है, या more than one pieces customer order करता है और रिटर्न में एक पीस आपको वापस कर देता है, ये कह के कि हमने 5 क्वांटिटी मंगाई थी और हमको सिर्फ एक मिली, या लेस क्वांटिटी रिसीव लिख के वो रिमार्क आप कमेंट दे देता है और प्रोडक्ट वापस कर देता है। अब उस केस में meesho आपको एसपीएफ क्लेम नहीं दे रहा है। meesho ने एक ऑटोमेटेड टेम्पलेट बना के रखा है, जैसे ही अब आप कोई भी क्लेम फिल करेंगे थोड़ी ही देर में, कुछ सेकेंड्स में, कुछ मिनट में आपको एक रिस्पॉन्स दे दिया जाएगा कि कस्टमर ने बताया है कि जो प्रोडक्ट उसने ऑर्डर किया वो प्रोडक्ट उसको नहीं मिला है, या जितनी क्वांटिटी उसने ऑर्डर की है वो उसको नहीं मिली है। तो आप जब आइटम्स को शिप करें तो पहले आप वेरीफाई कर लें। मतलब meesho Sellers को ही ब्लेम कर दे रहा है कि आपने ही हमारे कस्टमर्स को गलत आइटम भेजा या गलत क्वांटिटी भेजी, आप जब आइटम्स को पैक करें तो आप पहले वेरीफाई कर लें। मतलब कुल मिला के यह है कि Sellers भले ही सही आइटम भेजे, कस्टमर चोरी कर ले, बट फिर भी meesho ये कह के डिनाई कर देता है, क्लेम नहीं देता है कि आपने ही गलत आइटम भेजा।
भले ही आप अपनी सीसीटीवी फुटेज उसको दे दें या जिस समय आपने आइटम को पैक किया है उसकी फुटेज उसको दे दें, फिर भी meesho में अब कोई सुनवाई नहीं हो रही है, क्योंकि वो टेम्पलेट के बाद कोई भी सेलर सपोर्ट एसोसिएट ये देख ही नहीं रहा है कि उस सेलर ने उस सीसीटीवी फुटेज भी दिया है जब आइटम उसने शिप किया है। तो कुल मिलाकर के ये meesho अपने लॉसेस को रिकवर करने के लिए ऐसा लगता है कि सेलर्स की जेब कट करने में लगा हुआ है। और दूसरा सबसे बड़ा ये है कि meesho को लगा कि amazon flipkart जैसी कंपनीज अकाउंट मैनेजर रखते हैं, उसमें पैसे कमाते हैं, तो हम भी क्यों ना रखें। meesho भी अकाउंट मैनेजमेंट या अकाउंट मैनेजर के लिए नए प्रोग्राम्स लेके आ गया है। बेसिक एंड प्रो दो अलग-अलग कैटेगरी रखी है और 30 डेज की जो फीस होगी अगर आप meesho के अकाउंट मैनेजर को अपने पास रखते हैं या अकाउंट मैनेजर अपॉइंट करते हैं तो उसमें इनका जो बेसिक वर्जन है उसकी फी है पच्चीस सौ रुपए, डिस्काउंटेड में ये दो हजार रुपए ले रहे हैं। और जो इनका प्रो वर्जन है उसकी फी है तीन हजार, उसमें ये पच्चीस सौ रुपए सेलर से चार्ज कर रहे हैं। अब शायद ही ऐसा बहुत कम होगा कि meesho sellers meesho के अकाउंट मैनेजर को हायर करें। तो ये दोनों ही तरीके, खासकर जो पहला है जिसमें वो क्लेम नहीं दे रहे हैं, तो इस तरीके से अगर चलता रहा तो बहुत सारे meesho sellers अपना अकाउंट ऑलरेडी बंद कर चुके हैं और बहुत सारे सेलर्स अकाउंट बंद करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। ये डिसीजंस हाल फिलहाल में ही meesho ने लिया है, क्योंकि अभी तक meesho रैंडमली क्लेम अप्रूवल दे देता था, लेकिन अब धीरे-धीरे वो सेलर्स को क्लेम देने से मना ही कर दे रहा है। आप उसको कोई भी रिकॉर्डिंग दे दो, meesho में अब कोई सुनवाई नहीं हो रही है। तो ये आपके लिए खासी चेतावनी है, वार्निंग है। अगर आप meesho पे सेल करते हैं, आपके साथ भी ये हो रहा है, तो अब आपको संभलने की जरूरत है, क्योंकि आप कमेंट्स तो करते हैं कि meesho चोर है, कि क्लेम नहीं दे रहा, ये नहीं कर रहा, वो नहीं कर रहा, बट एक्चुअली ये सबके साथ में हो रहा है, कोई आपके साथ में नहीं हो रहा है। तो आपको समझने की जरूरत है। और अगर आपको meesho पे सेल करना है और इनके लॉसेस को आप वियर कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, आप meesho पे सेलिंग कंटिन्यू कर सकते हैं। अदरवाइज meesho पे सेल करना आपके लिए अब बहुत रिस्की हो सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.